तो इस मूवी के शुरुआत होते ही हम देखते हैं कि एक अंजान से प्लैनेट के उपर बहुत सारे मैक्सिमल्स होते हैं और उन सभी मैक्सिमल्स के उपर टेरेकॉंस की टेम हमला कर देती हैं मूवी के ट्रेलर के अंदर आप सभी ने जितने भी ऐसे ट्रांसवर्मस को देखा था जो कि किसी ने किसी जानवर के रूप में थे जैसे कि गोरिला, चीता या फिर रइनो तो वो सारे जानवर वाले ट्रांसवर्मस मैक्सिमल्स हैं ठीक बिलकुली ऑट़्बॉस की तरह और प्राइमल का नाम Optimus Prime के उपर ही रखा गया है लेकिन अब ऐसा क्यों है और यह कैसे हुआ यह सब आप सभी को मुवी में आगे पता लगेगा अब मैक्सिमल्स के बाद बात करते हैं टेराकॉंस की तो यह टेराकॉंस यूनिक्रों की आर्मी है और टेराकॉंस की पूरी आर्म कर देता हैं और क्योंकि यूनिक्रों खुद एक प्लैनेट से भी जादा बढ़ा है इसलिए वो इस प्लैनेट के अंदर टेराकॉंस को भेजता है ताकि टेराकॉंस मैक्सिमल्स के हाथों से एक की को ले आएं एक ऐसी की यानिक एक ऐसी चावी जो की यूनिक्रों को चाहि और अगर Unicron ने इस चावी को हासिल कर लिया, तो फिर वो इस चावी की मदद से, टाइम और स्पेस के एक पॉर्टल को खूल सकता है, और फिर वो अस पॉर्टल के जरिये, किसी भी प्लेनेट के पास जा सकता है, और उस प्लेनेट को खा सकता है, इसके साथ ही इस पोर्टल के जरीए वो ना सिर्फ पास्ट में जा सकता है बलकि कई सा लागे फ्यूचर में भी जा सकता है और ये तो आप सभी जानते हैं कि यूनिक्रोन प्लैनिट्स को खाता है बिल्कुल गैलेक्टरस की तरह और इसी से उसकी भूग शान्त होती है और मैक्सिमल्स ये जानते हैं कि अगर यूनिक्रोन के हाथ में चावी आ गई तो फिर वो पूरे यूनिवर्स को इमिटा देगा तब तक वो अकेला ही इन सारे टेराकॉंस से फाइट करके उन्हें रोकेगा अपने लीडर के ओर्डर्स मिलता ही सारे के सारे मैक्सिमल्स एक बड़े से स्पेस्शिप के अंदर बैट जाते हैं और फिर वो उस चावी को लेकर सीधा उस प्लैनेट से निकल कर सीधा अर्थ प्लैनेट में चले जाते हैं जो कि उस प्लैनेट से बहुत दूर होता है और उन्हें वहाँ से निकलने में टेराकॉंस रोक ना पाए इसके लिए सारे Maximals का Optimus Primal उन सबसे अकेले ही फाइट करके उन्हें रोक रहा होता है लेकिन उन सबसे अकेले फाइट करने की वज़ा से Terracons का लीडर यानि की Scurge उस Optimus Primal को जान से मार देता है लेकिन उसकी पूरी आर्मी वहाँ से निकलने में काम्या हो जाती है ये देखकर Unicron को बहुत गुसाता है और इसी लिए वो सकर्च से कहता है कि वो जल्दी से जल्दी जाए और उस चाबी को उसके पास लेकर आए और फिर इसके बाद Unicron उस पूरे प्लैनेट को कंजूम कर लेता है इसके ठीक बाद हमें Earth Planet का नजारा दिखता है जहाँ पर साल चल रहा होता है 1994 यहीं पर New York शहर के अंदर हम एक जवान से लड़के को देखते हैं जिसका नाम होता है Noah Noah अपने घर में अपनी छोटी सी फैमली के साथ रहता है और इसकी फैमली के अंदर इसकी मदर और एक छोटा भाई होते हैं लेकिन हमें पता चलता है कि Noah के छोटे भाई को serious medical problems है और इसलिए उसका बड़े hospital में इलाज भी चल रहा है लेकिन क्योंकि Noah के पास कोई जॉब नहीं और नहीं उसकी फैमली जादा पैसे वाली है इसलिए उसके भाई के इलाज में बहुत problem सारी है और क्योंकि Noah ने अपने भाई के इलाज के तीन महीने से पैसे नहीं दिया है इसलिए अब डॉक्टर्स ने उसके भाई का इलाज करने से भी मना कर दिया है ये सब देखने के बाद Noah एक job interview के लिए जाता है और वो ये कोशिश करता है कि वो किसी भी तरह से इस job को हासिल कर ले ताकि वो कुछ पैसे कमा सके और अपने भाई का इलाज करा सके लेकिन हम ये देखते हैं कि Noah को वो job नहीं मिलती और उसे ये बोलकर job के लिए reject कर दिया जाता है कि वो एक टीम के साथ मिलकर काम करने के काबिल नहीं है जौब से reject होने के बाद Noah अपने एक दोस्ते मिलता है लेकिन Noah का ये दोस्त एक चोर होता है और इसलिए वो Noah से कहता है कि अगर वो अपने भाई का इलाज कराने के लिए पैसे चाता है तो उसे उसके साथ मिलकर एक चोरी करनी होगी Noah के पास कोई रास्ता नहीं होता और अपने दोस्त के कहने पर एक बिल्डिंग के अंदर एक कार चोरी करने निकल जाता है Noah इदर बिल्डिंग के अंदर कार की चोरी करने जाता है लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ हम यह देखते हैं कि उसके शहर के एक बड़े से म्यूजियम के अंदर एक प्राचीन सी पक्षी की मूर्ती होती है और उस छोटी सी मूर्ती के उपर कुछ सिंबल्स बने होते हैं और जब उसी म्यूजियम की एक कर्मचारी उस पक्षी की मूर्ती को देखती है तब वो रात को अकेले में उस मूर्ती को निकालती है और उसके उपर लिखे अक्षरों के उपर रिसर्च करने लगती है और फिर उसे पता लगता है कि वो सिंबल बहुती प्राचीन टाइम का है आज से तक्रीबन 500-600 साल पहलेगा लेकिन उस मूर्ती के उपर रिसर्च करते टाइमी उस लड़की के हाथों से जिसका नम एलीना होता है उससे वो मूर्ती तूट जाती है और फिर हम यह देखते हैं कि उसने गलती से इस मूर्ती को तोड़ दिया है लेकिन जैसे ही मूर्ती के तूटने के बाद चावी बाहर निकलती है वैसी कुछी दिल में वो चावी चमकने लगती है और फिर तभी उस चावी के अंदर से एक बहुत सोर की लाइट निकलती है एक ऐसी लाइट जो की आस स्पेस में पोर्टल खोल सकती है अब यहीं पर मैं आप सभी को बताना चाहूंगा इन आटोबोट्स को ये भी पताए कि अगर वो लोग किसी तरह से उस चावी को हासिल कर लेंगे तो वो सब उसकी मदद से अपने ग्रह पर वापस जा सकते हैं यानि कि साइबर ट्रॉन प इसके बाद दूसरी तरफ हम नोआ को देखते हैं जो कि कार को चोरी करने के लिए एक कार के अंदर खुष जाता है लेकिन जैसी वो उस कार के अंदर खुषता है वैसी हमें पता लगता है कि वो कार भी एक ट्रांसफॉर्मर है और इसलिए कार में खुषता ही जैसी नोआ क कार को स्टार्ट करने की कोशिश करता है वैसे उस कार के अंदर से ऑप्टिमस प्राइम की आवाज आती है जो कि उसकार को कहती है मिराज तुम्हें जल्दी से जल्दी अड़े बराना है और फिर यहीं से हमें पता लगता है कि इस ट्रांसफोर्मर का नाम मिराज है यह आवा के सारे ओटोबॉर्ट अपने अड़े पर एखटा होते हैं लेगिन फिर यही पर आप्टिमस प्राइम जैसे यह देखता है कि मिराज वहां पर एक इनसान को लेकर आया है वैसी वह मिराज के उपर गुस्सा होता है और वो उसे कहता है कि तुम इंसान को क्यों लायो लेकिन मिराज जो की बहुत मजाक्या होता है वो अप्टिमस प्राइम से कहता है कि चिंता करने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि जब ये लड़का मेरे अंदर बैठा था तब मैंने इसकी बाते सुनी थी और ये लड़का बहुत अच्छा है इसलिए हम इसके पर भरोसा कर सकते हैं इसके बाद Optimus Prime सारे Autobots से कहता हैं कि वो सभी साथ सालों से धरती पर रहे हैं और इन साथ सालों में उन्हें अपने ग्रह पर वापस जाने का कोई मोका नहीं बिला लेकिन अब उनके पास एग मोका हैं क्योंकि अब उन्हें पता है कि वो चाबी इसी शेहर के पास के म्यूजिम के अंदर है और अगर वो चावी उन्हें मिल गई तो वो उसकी मदद से अपने ग्रह वावज जा सकते हैं पर Optimus Prime सभी से कहता है कि ये काम उन सब को चुपके करना होगा और क्यूंकि वो सभी बहुत बड़े हैं इसलिए उन सब का चुपके से उस म्यूजियम के अंदर जा पाना बहुत मुश्किल है ये सुनते ही मिराज उन सब से कहता है कि उनका ये इनसान दोस्त उन सब की मदद कर सकता है और मिराज ये जानता है कि इसे अपने भाई के इलाज के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए और इसलिए वो नोवा से कहता है कि अगर वो उनकी मदद करेगा और उस चावी को म्यूजियम से निकाल कर उन सब को दे देगा तो वो नोआ को बहुत सारे पैसे देंगे ताकि वो अपने भाई का इलाज करा सके और फिर ये सुनते हैं नोआ इस ओफर को मान जाता है और सभी ओटोवर्ट्स के साथ मिलकर उस चावी को लेने के लिए म्यूजियम में चला जाता है सारे ओटोवर्ट्स मिलकर नोआ को म्यूजियम में घुजा देते हैं लेगिन नोआ जैसी म्यूजियम के अंदर जाता है वैसी वो ये देखता है कि वो चावी ऐलीना के हाथों में है नोआ ऐलीना को समझाता है कि वो चावी बाहर खड़े बहुत सारे बड़े बड़े रोबोट्स की है और इसलिए वो इस चावी को लेने आये ताकि वो इस चावी को उन्हें सौप सके लेकिन एलीना उस पर भरोसा नहीं करती और नोवा के हाथों में चावी देने से मना कर देती है लेकिन फिर तभी हम यह देखते हैं कि उस म्यूजियम के बाहर आटोबोट्स के साथ साथ टेराकॉंस भी आ जाते हैं और उन्ही के साथ होता है उनका लीडर सकर्ज और फिर एलीना जैसे ही खिड़की से उन सब को देखती है वैसी वो उन्हें देखकर डर जाती है और इसलिए वो उस चावी को नोवा को दे देती है और उससे कहती है कि तुम लोगर से मेरा कोई लेने देना नहीं है सकर्ज और उसकी आर्मी पूरे म्यूजियम को बलास्ट कर देते हैं और उस चावी को ढूड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन एलिना और नोवा किसी तरह से चावी को लेकर म्यूजियम के बाहर आ जाते हैं और फिर उसी चावी को बचाने के लिए और टेरकॉंस के बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है और ये दोनी टीम्स चावी को हासिल करने में लग जाते हैं इसी फाइट के अंदर सकर्ज आप्टिमस प्राइम से फाइट करता है और वो आप्टिमस प्राइम को बहुत बुरी तरह से मारता है और फिर वो आप्टिमस प्राइम की जान लेने ही वाला होता है कि आखिर वो लोग कौन थे और वो लोग इस चावी के पीछे क्यों पढ़े हैं और फिर इसी का जवाब देते वे आटो बोट्स उन दोनों को बताते हैं कि वो एक ऐसी चावी है जिसके जरीए टाइम और स्पेस में एक वोटल खुला जा सकता है और फिर उसके जरीए कहीं भी जाय जा सकता है और हम उस चावी का इस्तमाल करके अपने घर जाना चाते हैं यानि कि अपने प्लैनेट साइबर ट्रॉन में है लेकिन वही चावी यूनिक्रोन नाम के एक दुश्मन को भी चाहिए और ये सारे टेराकॉंस उसी के आदमी थे जो कि उसके लिए इस चावी को लेने आए थे और अगर यूनिक्रोन को ये चावी मिल गई तो वो तुम्हारे इस अर्थ प्लैनेट के साथ साथ यूनिवर्स के बहुत सारे प्लैनेट्स को डिस्ट्रॉय कर देगा और उन सारे प्लैनेट्स को खा जाएगा लेकिन यहीं पर आटोबोट्स उन दोनों को बताते हैं कि वो चावी पूरी ने इंगल की आधी है और इसलिए अभी यूनिक्रोन कुछ नहीं कर सकता क्योंकि अभी भी चावी का आदा हिस्सा उसे ढूड़ना बाकी है सारे ऑटोबोट्स के साथ मिलकर सीधा पेरु देश जाते हैं और वहां पहुँचकर उस प्राचीन मंदिर में जाते हैं उस मंदिर की गुफाएं बहुत चोटी चोटी होती है इसलिए सारे ऑटोबोट्स यह फैसला करते हैं तो वो लोग इस चावी के दूसरे हिस्से को उनके हाथ आने से रोकेंगे लेकिन इनके प्लैन बनाने के कुछ टेम बादी हम यह देखते हैं कि स्कावर्ज और उसके साथ ही दूर से इन सबक्यों को अवजब कर देते और स्कावर्ज अपनी टीम से कह रहा था कि हमें पता है कि यह लोग यहाँ पर चावी लेने आये हैं और एक बार यह लोग चावी को बाहर निकालेंगे तो हम इनसे चावी छेन लेंगे ठीक बिलकुल पहले की तरह एलीना और नोवा जैसी मंदिर के गुफा के अंदर आते हैं वैसी उस गुफा के अंदर उन्हें एक बड़ा सा पत्थर का बॉक्स मिलता है और जैसी वो दोनों उस पत्थर के बॉक्स को खुलते हैं वैसी उन्हें ऐसा लगता है कि उस बॉक्स के अंदर चावी का दूसरा हिस्सा है लेकिन वो बॉक्स खाली होता है और उस बॉक्स के अंदर कई सारे निशान बने होते हैं और एलिना को ऐसा लगता है कि ये निशान जरूरी हो सकते हैं। इसलिए वो उन निशानों को कौपी कर लेती हैं और अपनी कौपी के अंदर नोड़ डाउन कर लेती हैं। लेकिन गुफा के बाहर सकर्ज अपनी आर्मी के साथ खड़ा होता है। और उसे ऐसा लगता है कि एलिना और नोवा को चावी का दूसरा हिसा मिल गया है और इसलिए वो अपनी आर्मी के एक छोटे से मैंबर गोज गुफा के अंदर भेजता है ताकि वो उन दोनों को मारकर चावी के हिस्से को सकरज के पास ले आए लेकिन सकर्ज के आर्मी का वो बंदा जैसी ऐलीना और नोवा के पास आता है वैसी उसे देखकर नोवा अपने कम्मुनिकेशन डिवाइस के जरिए मिराज को ये बता देता है कि वहाँ पर सकर्ज अपनी आर्मी के साथ आ चुपा है लेकिन वो गुफा के कैसे रास्ते से बाहर आते हैं जो रास्ता उन्हें सीधा जंगल की तरफ ले जाता है पर वो लोग जैसी जंगल में पहुंचते हैं वैसी उन दोनों को कई सारे मैक्सिमल्स घेल लेते हैं और उन सारे मैक्सिमल्स में होता है गोरिला ट्रांस्फोर्मर यानि की आप्टिमस प्राइमल, चीत और जो की एक चीता ट्रांस्फोर्मर है और राइनोक्स जो की एक राइनो ट्रांस्फोर्मर है लेकिन तबी वहाँ पर सारे ओटो बोट्स भी आ जाते हैं और Optimus Prime वहाँ पर आकर Maximals के सामने आ जाता है और वो उन सबसे कहता है कि ये दोनों हमारे दोस्त हैं इसलिए इने नुकसान पहुचाने की सोच्टा भी मत इसके बाद ऐसा लगता है कि उन दोनों टीम्स की भी इस फाइट स्टार्ट होने वाली है और Maximals और Autobots एक दूसरे से लड़ने वाले हैं लेगिन वो सब आपस में लड़ते कि उससे पहले ही वहाँ पर एरिजोर आती है जो की एक ऐसी ट्रांसफोर्मर होती है जो की एगल के शेप में होती है और वहाँ पर आकर दोनों टीम्स को एक दूसरे के बारे में बताती है और Maximals को Autobots से मिलने के बाद Primals का लीडर Optimus Primal Autobots के लीडर Optimus Prime से कहता है कि हम सारे Past और Future के Transformers हैं और मैं हूँ इन सारे Maximals का लीडर Optimus Primal और मेरा ये नाम Optimus Primal तुम्हारे नाम Optimus Prime के ओपर रखा गया है क्योंकि आने वाले Future में Optimus Prime यानि कि तुम एक बहुत बड़े योधा बनोगे और मुझे इस बात क गर्व है कि मुझे तुम जैसे योधा का नाम मिला है इसके बाद Optimus Prime सारे Maximal से पूछता है कि इस गुफा के अंदर चावी का दूसरा हिस्सा नहीं है तो क्या तुम लोग जानते हो कि वह चावी का दूसरा हिस्सा कहां पर है यह सुनते ही Maximal का Head Optimus Primal यानि कि एक King Kong Optimus Prime को आता है कि मैं जानता था कि उस कुफा के अंदर से कभी ने कभी कोई चावी निकालने की कोशिच करेगा और इसलिए मैंने चावी को कहीं हो चुपा दिया है इसके बाद वह सभी को अपने साथ आने के लिए कहता है और फिर वह सभी को लेकर सीधा एक कभीले के पास जाता ह और इसलिए उन सब को इस कबीले के उपर भरोस आए और इसी वजह से उसने चावी को भी यहीं पर चुपाया था चावी के दूसरे हिस्से को लेने के बाद वो सभी वहां से जा रहे होते हैं लेकिन फिर तभी उनके उपर सकर्ज अपनी टीम के साथ अटेक कर देता है और फ जो की इगल ट्रांसफोर्मर है वो सकर्ज से जाकर फाइट करती है लेकिन फाइट के दौरानी सकर्ज एरा जोर के उपर एक डिवाइस फिक कर मारता है और उस डिवाइस के लगते ही एरा जोर काफी ज़दा जख्मी हो जाती है लेकिन एसन में वो एक ऐसा डिवाइस होता जिसके जरिये सकर्ज एराजॉर के उपर हावी होने लगता है और वो उसके दिमाग को अपने कंट्रोल में करने लगता है इस फाइट के अंदर ओर्टो बोट्स और मैकसिमल्स मिलकर इसकर्ज और और उट्सकी टीम को दूर भगा देते हैं इसके बाद हम यह देखते हैं कि एलीना और नौा दोनों मिलकर चावी के दूसरे हिस्से को लेकर काफी दूर आ जाते हैं लेकिन फिर तभी एराजॉर के दिमाग के उपर इसकर्ज हावी होने लगता है और वो उससे अपने कंट्रोल में कर लेता है जिसके बाद एराजॉर सीधा उड़कर एलीना और नौ इसकर्ज का पीछा करने लगते हैं और वो उसे रोकने के लिए चाते हैं लेकिन सभी को अपने पीछे आता देखकर इसकर्ज एराजॉर के दिमाग के उपर कंट्रोल करता है और उसे मैसेज देता है कि वो उसे यहां से निकलने दे और जब तक वो आटो बोट्स और मैक्स मैक्सिमल्स का लीडर ऑप्टिमस प्राइमल एराजॉर के उपर कूच जाता है और एलीना को उसके हाथों से बचा लेता है और फिर ना चाहते वे भी उसे एराजॉर को जान से मारना पड़ता है क्योंकि अगर वो एराजॉर को नहीं मारेगा तो वो उनके लिए और को कामयाब करने से रोकना होगा और फिर इसी प्लैन में एलिना उसे कुछ निशान दिखेते हैं कि उसने इन निशान के भारे में जाना है और वह निशान ऐसे हैं यह उन निशानों की मदद से उस चावी से खुले वे पूर्टल को रोका जा सकता है इसके पादी वो सारे ये डिसाइड करते हैं कि वो सब जाकर सकर्ज और उसकी पूरी आरमी का सामना करेंगे और उसी दौरान एलीना इस निशान की मदद से उस पोर्टल को बंद कर देगी इसके बादी दुसरी तरफ ہम देखते हैं कि इस सकर्ज अपनी आर्मी के साथ मिलकर फटा-फट से जावी को एक्टिवेट कर देता और पॉर्टल को फूलना स्टार्ट कर देता है और उस पॉर्टल के 210 के खुछ जाते हैं कि अब उनके पास जादा टाइम नहीं है और फिर इसी लिए वो सारे एक साथ मिलकर सकर्ज और उसकी पूरी आर्मी पर अटेक कर देते हैं लेकिन सकर्ज वहाँ पर अपनी आर्मी के और भी बहुत सारे मेंबर्स को बला लेता है जिसके बाद उन दोनों आर्मी के बीच फाइट स्टार्ट हो जाती है फाइट के तुरानी एलीना धीरे से जाकर उस चावी की तरफ बढ़ने लगती है ताकि वो उस चावी को आफ कर सके और पोर्टल को बदल कर सके लेकिन तबी पर और भी कई सारे अटेक्स करता है और मिराज के कई सारे टुपड़े कर देता है लेकिन इसके बाद वो नोवा को मार पता कि उससे पहले ही आप्टिमस प्राइम वहां पर आकर इसकर्च को रोग देता है और उससे फाइट करने लगता है मिराज की यह हालत देखका पर खड़े होने की हालत में नहीं है लेकिन वह यह चाहता है कि अब उससे नोवा कंट्रोल करें और फिर यह बोलता ही वह नोवा की बॉड़ी से चिपक चाता है और नोवा देखने में बिलकुल एक ट्रांसफॉर्मर बन जाता है इसके बाद आप्टिमस प्राइम और नो का प्लाइन फेल हो जाता है लेकिन फिर इसके बाद ऑप्टिमस प्राइम और सकर्च के बीच बहुत खतरनाग फाइट होती है और उस फाइट के अंदर ऑप्टिमस प्राइम सकर्च को जान से मार देता है और उसकी गरदन को उखाड देता है इसके बाद ही हम यह देखते है कि वो सब लोग यहां से बहुत दूर चले जाए क्यूंकि अब वो अकेला इस पोर्टल को बंद करेगा आगे उप्टिमस प्राइम सबसे कहता है कि यह चावी जो कि इस पोर्टल को पूल रही है अब तक हम इस चावी को बचा रहे थे और वो इसी लिए क्यूंकि इसी चा जाता है और वो अपनी पूरी ताकत लगागर उस चावी के उपर अटैक करता है जिससे चावी के कई टुकड़े हो जाते हैं और वो चावी पूरी तरह से तूड़ जाती है जिसके बादी वो पोर्टल धीरे-धीरे करके वापस बंद ने लगता है और यूनिक्रॉन एक पर फिर से अपनी जगह पर फच जाता है इसी के साथ ही हम लोग ये भी देखते हैं कि जब पॉर्टल पूरी दरह से खुला होता है तब जैसी यूनिक्रोन उसके जरीए अंदर आने की कोशिश करता है वैसे उसके इंपक्ट की वज़ासे वहां के आसपास के एनर्जोन का ल और आप्टिमस प्राइम की वज़ा से वो लोग उस पॉर्टल को बंद कर देते हैं जिसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है इसके बाद मैक्सिमल्स और आटोबाट्स अपनी अपनी लाइफ में वापस लोड़ जाते हैं और एलीना और नोवी अपनी अपनी लाइफ में ल भादुरी दिखा कर दुनियां को बचाने में ओटोबाट्स और मैक्सिमल्स का साथ दिया हैं और फिर इसीपनेव औसे कहता हैं कि वह उसे उफर करता कि वो उनके साथ जयों जाएं और साथिसात नौँ आपने बड़े दोस्तों को भी इनके साथ जयों करें यानियां कि इ वहां से कहता है कि इस जॉब के अंदर उसे काफी अच्छे पैसे मिलेंगे और वो ये भी जानते हैं कि उसके भाई की medical conditions ठीक नहीं है इसलिए वो लोग उसके भाई का भी इलाज करेंगे वो भी वर्ल्ड के पैस्ट डॉक्टर से इसके बाद ये मूवी एंड हो जाती है तो दोस्तों यही थी वीडियो Transformers Rise of the Beast मूवी के उपर आपको इस मूवी की complete स्टोरी और हमारा explanation कैसा लगा ये आप हमें कमेंट्स में बदा सकते हैं